भारतीय पहलवान Sushil Kumar एक विवाद में शामिल था जिसके कारण पहलवान Sagar Rana की मौत हुई। और दो अन्य को गंभीर रूप से घायल कर दिया। Rana की मौत के बाद दिल्ली की एक अदालत ने Sushil Kumar के खिलाफ गैर जमानती गिरफ्तारी वारंट जारी किया। Delhi Police ने Sushil Kumar की गिरफ्तारी के लिए सूचना देने वाले को एक लाख रुपए का इनाम की घोषणा की। ऐसे ही उसके सहयोगी Ajay Kumar के खिलाफ सूचना देने पर पचास हजार रुपए का इनाम घोषित किया गया था। हालाँकि तीन सप्ताह से Sushil Kumar पुलिस की गिरफ्त से बच रहा था। दिल्ली के आसपास कई जगहों पर पुलिस पहलवान की तलाश में छापेमारी कर रही थी। आखिरकार तेईस मई को सुशील और अजय दोनों को दिल्ली के मुंडका इलाके से गिरफ्तार कर लिया गया। विडंबना यह है कि विश्व कुश्ती दिवस पर चैंपियन पहलवान को गिरफ्तार किया गया। देश के लिए मेडल जीतकर भारतीय तिरंगे में लिपटा हुआ खिलाड़ी अपने चेहरे को तौलिया से ढका हुआ था और दोनों हाथों को Delhi Police ने पकड़ रखा था। सुशील को अदालत में पेश किया गया। अदालती कार्यवाही के दौरान पुलिस ने कहा, आगे की पूछताछ के लिए दोनों को बारह दिनों के लिए जेल में रहने की ज़रूरत है। पुलिस सुशील और अजय से पूछताछ करना चाहती है ताकि Sagar Rana की हत्या के पीछे का मकसद का पता लगाया जा सके। पुलिस ने यह भी कहा कि सुशील ने जब Sagar Rana और उसके दोस्तों को पीटा जा रहा था, अपने दोस्त से वीडियो रिकॉर्ड करने को कहा था। ऐसा इसलिए था क्योंकि सुशील अपना डर स्थापित करना चाहता था ताकि कोई उसका विरोध ना करे। इसलिए Delhi Police उसे पूछताछ करना चाहती है। लेकिन अदालत ने आदेश दिया कि Sushil Kumar और उनके सहयोगी Ajay Kumar छह दिन तक हिरासत में रहेंगे।